वक्त से लड़कर जो नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल दे। कल क्या होगा कभी मत सोचो, क्या पता कल वक्त खुद अपनी तकदीर बदल दे। Welcome welcome to sociology study. दोस्तों, sociology study प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। और आज का हमारे ये सेकंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर हमने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा आपको, वहाँ पर से जाकर के आप इस लेक्चर को, फर्स्ट लेक्चर को देख सकते हैं। और ये एनटीए का सेकंड समाजशास्त्र का सेकंड पेपर का ये सेकंड लेक्चर है, इमाइल दुर्खीम का साहब का। और इसमें फुल प्रिपरेशन आपको पूरा सपोर्ट किया जाएगा, एनटीए के सिलेबस के अकॉर्डिंग ही इसमें वीडियो आपको कंटेंट प्रोवाइड करा दिया जाएगा। इसमें देखते हैं इमाइल दुर्खीम का समाजशास्त्रीय सिद्धांत क्या है, part 2। इसमें हम बा्रहापन देखेंगे इनका, और आन्तरिकता देखेंगे, और सार्वभौमिकता पर डिस्कस करेंगे, वस्तुनिष्ठता है इनकी इमाइल दुर्खीम की, आत्महत्या का सिद्धांत, इन पर हम इनका इन पर डिस्कस करेंगे क्या क्या विचार दिए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इमाइल दुर्खीम का समाजशास्त्रीय सिद्धांत देखते हैं, sociological principle of Emile Durkheim. Durkheim द्वारा प्रतिपादित समाजशास्त्रीय सिद्धांत की अवधारणा उनकी पुस्तक रूल्स ऑफ सोशियोलॉजिकल मेथड में विस्तार से दी गई है। दुर्खीम के सामाजिक तत्व और विचार हार्बर्ट स्पेंसर द्वारा दिए गए थे, व्यक्तिवादी विचारों से बिल्कुल भिन्न हैं। उनका मत था कि जिन जितनी भी सामाजिक क्रियाएं हैं उनका विश्लेषण सामाजिक के संदर्भ के अधीन ही करना चाहिए, अर्थात सामाजिक क्रियाओं को समझने का आधार समाज है। इसलिए व्यक्ति या मनोविज्ञान को आधार मानकर जो समाजशास्त्रीय अध्ययन किए जाते हैं वह हमेशा अवैज्ञानिक माने जाते हैं। और दुर्खीम ने समाजशास्त्र को सामाजिक तथ्यों का अध्ययन बताया। दुर्खीम ने माना कि जिस प्रकार सभी विशेषज्ञ अपने अपने अध्ययन के विषय में चयन करते हैं, ठीक उसी प्रकार समाजशास्त्रियों ने भी सामाजिक तथ्य का चयन कर उसका विश्लेषण विश्लेषण और विस्तार विस्तार से किया है, क्योंकि सामाजिक तथ्य ही समाजशास्त्र का प्रमुख अध्ययन क्षेत्र है। ये आपका इमाइल दुर्खीम का कहना है, बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट इनका कथन है। इन्होंने कहा था कि सामाजिक सोशल फैक्ट होते हैं उनका ही समाजशास्त्र में अध्ययन प्रमुख है, इनका ही अध्ययन करना चाहिए। इमाइल दुर्खीम ने सामाजिक तथ्यों को वस्तुओं की तरह समझने पर बल दिया था। सोशल फैक्ट हैं उसको वस्तुओं की तरह समझाने पर भी बल दिया था। और सामाजिक तथ्यों को इन्होंने वस्तु, एक वस्तु, एक चीज़ या एक भौतिक पदार्थ के रूप में देखा है। इमाइल दुर्खीम ने सोशल फैक्ट को वस्तु या चीज़ हो या आपकी आप भौतिक पदार्थ के रूप में ही देखा था।
जिस प्रकार एक भौतिक पदार्थ का अध्ययन भौतिक अध्ययन भौतिकी में किया जाता है, जिस प्रकार की एक भौतिक पदार्थ का अध्ययन हम भौतिक में करते हैं, यानी कि सोशल फिजिक्स जो एक सब्जेक्ट है भौतिक विज्ञान, उसमें करते हैं, ठीक उसी प्रकार समाजशास्त्री में सामाजिक तथ्य का अध्ययन करते हैं। इमाइल दुर्खीम ने सामाजिक तथ्य के रूप के वर्णन में आत्महत्या के विचारों को का वर्णन किया, विस्तार से वर्णन किया था आपका इमाइल दुर्खीम में, और बताया था कि आत्महत्या व्यक्ति के व्यक्तिगत रूप से जुड़ी होती है, परंतु जब यह व्यक्तिगत सोच एक सामाजिक रूप ले लेती है तब इसका एक समूह सामूहिक रूप बन जाता है। यानी कि जो एक आत्महत्या है वह व्यक्तिगत रूप से जब एक समाज का रूप ले लेती है तब इसका एक सामूहिक स्वरूप बन जाता है, जिसके कारण समाज भी प्रभावित होता है। और ठीक सही बात है बिल्कुल, जब कोई भी चीज़ सामाजिक रूप लेगी तो पूरा समाज ही प्रभावित होता है उस चीज़ से। इसलिए इन्होंने आत्महत्या का एक सामाजिक तत्व के रूप में समाजशास्त्रीय अध्ययन किए दिए जाने पर बल दिया है। दुर्खीम के द्वारा कुछ फैक्ट हैं जो हम आपको बताते हैं। फर्स्ट इन्होंने का है बा्रहापन। बा्रहापन से आप क्या समझते हैं? बा्रहापन वह है जो सोशल फैक्ट होते हैं उनके उल्लेख से बताया है कि सामाजिक तत्व मनुष्य के बाहर होता है, यानी कि जो सामाजिक सोशल फैक्ट है वह व्यक्ति के बाहर होता है तथा मनुष्य के बाहर रहते हुए भी उसके विचारों को प्रभावित करता है, इसलिए इसे समझाना आसान हो जाता है। और आंतरिकता क्या है? आंतरिकता में इमाइल दुर्खीम ने सामाजिक तत्व के बाहर भले ही है, मतलब बताया था कि कोई भी सोशल फैक्ट बाहर मनुष्य के भले ही है, परंतु वह व्यक्ति के आंतरिक रूप को भी, मतलब आंतरिक रूप को भी प्रभावित करता है और इसके प्रभाव महत्व को भी सभी वस्तुओं अंदर या अनुभव करते हैं। ऐसे उदाहरण के लिए एग्जाम्पल ले लीजिएगा, समाज का जो अनु, अनुमोदन व्यक्ति जो प्राप्त होता है उसका प्रभाव मनुष्य के ऊपर उसके व्यवहार को नियंत्रित करने में पड़ता है, जिसके कारण व्यक्ति अपने व्यवहार को नियंत्रित करता है। ये आपका बा्रहापन है, आंतरिकपन है। और सार्वभौमिकता ये जानते हैं, यूनिवर्सल। इमाइल दुर्खीम के अनुसार सामाजिक तत्वों का स्वरूप सार्वभौमिकता होता है, अर्थात यह सभी व्यक्तियों की चेतनावस्था को समान रूप से प्रभावित करता है। और उदाहरण स्वरूप अगर हम एग्जाम्पल देखें तो यह कहा जा सकता है कि जब हम किसी धर्म की बात करते हैं, जब हम कोई रिलीजन की बात करते हैं हम सभी, तो यह स्वीकार करते हैं कि धार्मिक विश्वासों तथा उनके अनुरूप उपन्या उपना उपासना करना सभी व्यक्तियों के सामूहिक जीवन का अंग है। यानी कि हम सभी व्यक्तियों को धर्म की उपासना करना करना जरूरी है और यही जीवन का अंग होता है। अर्थात तथ्यों के दो स्वरूप होते हैं। फर्स्ट आपका स्वरूप वह होता है जो व्यक्ति तक ही सीमित है, पहला जो व्यक्ति तक ही सीमित है, और दूसरा स्वरूप सामाजिक स्वरूप जो उनके कार्य करने की पद्धति है, सोचने का जो तरीका है, और व्यक्तिगत रूप से भी प्रभावित प्रभावित करता है यह। इसके साथ ही सामाजिक तत्व का एक अन्य सामाजिक स्वरूप होता है, यानी कि जो तत्व होता है उसका एक अन्य सामाजिक स्वरूप भी होता है, जिसके कारण व्यक्ति अपने आंतरिक व्यक्ति के अतिरिक्त पूरा समाज उससे प्रभावित होता है। को एक फैक्ट ऐसा भी है जो व्यक्ति के अलावा भी हमारी पूरी ओवरऑल सोसाइटी भी प्रभावित होती है। नेक्स्ट पॉइंट है वस्तुनिष्ठता। यह वस्तुनिष्ठता से आप क्या समझते हैं? वस्तुनिष्ठता से आशा है तथ्यों की विशिष्टता। वस्तुनिष्ठता से आशा है कि सामाजिक तथ्यों का अध्ययन बिना पूर्वाग्रहों को जाने हुए करना, यानी कि जो पूर्वाग्रह जो पहले से ही विद्यमान उनको जाने बिना ही करना। इसके माध्यम से दुर्खीम ने सामाजिक पूर्ण निर्धारित सोच की आलोचना करते हुए कहा कि समाजशास्त्र विश्लेषण करने का प्रयास करता है किया। उदाहरण के लिए आत्महत्या की प्रवृत्ति का विश्लेषण आपका इमाइल दुर्खीम ने कहा और पाया कि अविवाहित व्यक्तियों में वैवाहिक व्यक्तियों की अपेक्षा आत्महत्या की प्रवृत्ति अधिक पाई जाती है और वहीं धर्म से अवस्था रखने वाले व्यक्तियों में भी इसकी प्रवृत्ति कम पाई जाती है। इस प्रकार दुर्खीम ने सामाजिक तथ्यों को वस्तुनिष्ठता के माध्यम से स्पष्ट किया है। और नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, इमाइल दुर्खीम का आत्महत्या का सिद्धांत क्या है, ये क्या कहता है, इसको देखते हैं। इमाइल दुर्खीम ने आत्महत्या को एक व्यक्तिगत घटना माना है जिसके कारण आवश्यक रूप से सामाजिक होते हैं। सामाजिक शक्तियां जिनका उद्गम व्यक्ति न होकर समूह होता है, ये सिद्धांत है आत्महत्या का। और आत्महत्या का निर्धारण करती हैं। ये शक्तियां समाज में विभिन्न सामाजिक स्वरूपों तथा धर्मों को में भी होती हैं। इमाइल दुर्खीम ने के अनुसार आत के अनुसार बात करें तो आत्महत्या के सिद्धांत मनोवैज्ञानिक और जीव विज्ञान और आपके अनुवांशिक विज्ञान तथा भौगोलिक कारणों कारकों पर आधारित हैं। और उनका मानना था कि आत्महत्या अनुवांशिकता, तनाव आदि कारणों से नहीं होती है, परंतु यह सामाजिक संरचना के कारण होती है। उन आत्म इमाइल दुर्खीम का कहना था कि जो आत्महत्या है वह सामाजिक तनाव से नहीं होती है, परंतु सामाजिक संरचना के कारण होती है, जो सामाजिक आत्महत्या को बढ़ावा देती है। दोस्तों ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि हम मेन मेन पॉइंट को अगर पढ़ेंगे तो हम अपना टॉपिक क्लियर कर सकेंगे। और इमाइल दुर्खीम की आत्महत्या से संबंधित कुछ विचार निम्नलिखित हैं जो इस प्रकार है। फर्स्ट पॉइंट है इनका, समाज की धार्मिक, सामाजिक व राजनीतिक एकात्मकता जिन जितनी अधिक होगी आत्महत्या की संख्या उतनी ही कम होगी। यानी कि समाज में धार्मिकता, सामाजिक, राजनीतिक एकात्मकता जितनी अधिक होगी आत्महत्या की दर उतनी ही कम होगी। और आत्महत्या सामाजिक क्षीण है, क्षीण व्यवस्था का परिणाम होता है होती है।
आत्महत्या की दर आयु, लिंग, धर्म, निवास स्थान, वैवाहिक स्थान, पारिवारिक संरचना आदि के अनुसार भिन्न भिन्न होती है। अलग जगह जगह पर हमें अलग अलग चीज़ें दिखाई देती हैं। और थर्ड पॉइंट है, आत्महत्या का संबंध किसी व्यक्ति से ना हो, नहीं बल्कि पूरे समाज से होता है। आत्महत्या का जो संबंध होता है वह किसी पर्पज ओवरऑल किसी एक व्यक्ति से ना नहीं होता है, वह पूरे सोसाइटी से, पूरा समाज से होता है। तो इसी के साथ आज का लेक्चर हमारा समाप्त हुआ। और नेक्स्ट लेक-, नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको थर्ड लेक्चर होगा जो इमाइल दुर्खीम का, उसमें हम समाजशास्त्र के इमाइल दुर्खीम के प्रकारवाद की बात करेंगे और इनके धर्म के प्रकारवाद है, यानी कि अपराध का प्रकारवाद है और श्रम विभाजन के प्रकार हैं, इन पर हम डिस्कस करेंगे। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आपको ये बुक लेनी है तो बुक आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, बुक को आप प्राप्त कर सकते हैं अमेज़न से। और ये पीडीएफ आपको फॉर्मेट चाहिए तो पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वो भी आप Teligram Group को ज्वाइन करके आप प्राप्त कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका वीडियो का लाइक करना हमारे लिए एक मोटिवेट साबित होता है। तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, इससे नेक्स्ट वीडियो आप तक आसानी से नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।